मैं नानपारा से Amaresh Pandey fifty six fifty fifth raising day anniversary of Sashastra Seema Bal. इसके लिए जो सेलिब्रेशन प्रोग्राम अरेंज किया गया है, वो फोर्टी सेकेंड बटालियन एसएसबी द्वारा नानपारा में स्थित अपने हेडक्वार्टर मुख्यालय, जो कि अगैया चौराहे पे स्थित है, जहां पर 59 और 52 दोनों बटालियन संयुक्त रूप से रहती हैं। यहाँ आज नागरिक क्रियान्वयन कार्यक्रम के समापन के बाद प्रीति भोज दिया गया था, जिसमें जिसमें एक तरह से अगर कहूँ तो आज सशस्त्र सीमा बल के पचपनवें जन्मदिन को सेलिब्रेट किया गया है और विगत डेढ़ महीनों से जो हमारी फोर्टी सेकेंड बटालियन नागरिक क्रियान्वयन कार्यक्रम का आयोजन कर रही थी, जिसमें cricket tournament, football tournament, volleyball, marathon और कल साइकिल रैली निकलवाई, निकाली गई थी। उसी के समापन के अवसर पर आज ये प्रीति भोज ऑर्गेनाइज किया गया था फोर्टी सेकेंड बटालियन एसएसबी द्वारा, जिसके कमांडिंग ऑफिसर श्री जयप्रकाश जी ने ये बताया कि एक दुखद सूचना होने के कारण इस कार्यक्रम को वेरी शॉर्ट, बहुत ही निम्न स्तर पर संचालित किया गया है, क्योंकि शायद जहाँ तक मेरी सूत्रों द्वारा मुझे ज्ञात हुआ है कि कल किसी जवान के की लड़की का देहांत हो गया है। मैं अपनी तरफ से उसको भी श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहूँगा और साथ में शहीद विजय कुमार जी के लिए और सभी एसएसबी के जवानों के लिए चार लाइनें कहना चाहूँगा। और वो लाइन अगर मेरे ऊपर भी लागू हो जाए तो मेरे लिए इससे ज़्यादा हर्ष का विषय और नहीं होगा कि मुझे तोड़ लेना बनमाली, उस पथ पर तुम, उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि को शीश चढ़ाने जिस पथ जाएं वीर अनेक। कोई भी अधिकारी आज सुबह हुई दुखद घटना के बाद सामने आकर कुछ बोलने को तैयार नहीं, क्योंकि वास्तव में ये अत्यंत ही शोक का विषय है। लेकिन दुर्भाग्य यह कि आज ही इनको एसएसबी का पचपनवा जन्मदिवस भी मनाना था। ईश्वर से और सभी एसएसबी जवानों अधिकारियों की तरफ से मैं उस जवान की लड़की जिसका देहांत हुआ है श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और साथ ही आप सभी से ये निवेदन करूंगा कि उसकी आत्मा की शांति के लिए आप सभी ईश्वर से प्रार्थना करें। धन्यवाद।